जमुकश्मीर के सरकारी सीमट की तसकरी में ट्रक चालक गर का मालिक गिरफतार जमुकश्मीर में कट्वा शहर से सटे जंगलों शेत्र के कनियाडी गाउं में एक नीजी परिसर से पकड़ी के सरकारी सीमट मामले में पुलीस ने घर के मालिक ट्रक चालक को गिरफतार कर लिय मंगलवार को पुलीस ने एक सूचना के बाद सरकारी सीमट के 500 बैग बरामत के थे बताया जा रहा है कि सीमट बैग की तसकरी से प्रवावशाली लोग जुड़े हैं जिसके चलते पुलीस ने अभी तक नाम सार्जुनिक नहीं किये हैं हाला कि मामला दर्श कल कारवाई जार जमो मैजिकल कॉलेज और अन्य हस्पितालों में उपचार कराने वालों की संक्या लगतार बढ़ती जा रही है इनमें अधिकांस देंग्यों के सासद वाइरिस बुखार से पीडी थे जमो कुश्मीर की डोड़ा हादसे में साना के जवान बने देवदूद एर लिफ्ट कर गायलों को पहुचाया जमो जमो कुश्मीर में डोड़ा जीले के ठाटरी में मैड़डोर अन्यांतरन होकर खाई में गिरने से अब तक की रिपोर्ट के अनुसार तेरा लोगों की मौत हो गई है हादसे में 15 से अधिक लोग गायल हो गए है इनमेंसे 7 को एर लिफ्ट करके जमो लाया गया हादसे की जानकारी मिलने के बाद आसपास के लोग गायलों की राहत और बचाव के लिए मोके पर पहुचे उन्होंने सानके जवानों के साथ मिलकर गायलों को खाई से निकाला जिसके बाद उन्हें जिला हस्पतार पहुंचाया गया जमो कश्मीर के सांबा पुंच समेट 4 जिलों में अतिरिक्त जिला को खोले जाएंगे 40 अतिरिक्त पदों के स्रेजन को भी मनजूरी जमो कश्मीर के सांबा पुंच समेट 4 जिलों में अतिरिक्त जिला नियालाए बनाने को मनजूरी दे दी गई है प्रशासनिक परिशत की बैटक में इसके गटन में महर लगाई गे जमो संबाग में सांबा और पुंच चपकी कश्मीर संबाग में बांडिपोरा और गांदरवल में अतिरिक्त जिला कोट स्तापित होंगे इन अदालतों के लिए 40 अतिरिक्त पदों की स्रेजन को मनजूरी दे दी गई है जमो कश्मीर में बच्चों को अगले साल से पढ़ाई जाएंगी शहीदों की कहानिया पार्टी करम में शामिल होंगे वीरों की गाथाएं जबो कश्मीर के उपराजपल मनोत सिना ने कहा कि परदेश के बच्चों को अब कश्मीर के युद असली नायकों से परिचित कराने की जरूरत है अगले साल से जबो कश्मीर के बच्चों को मेजर सोमनाथ शर्मा मुकुल, शेरवानी ब्रिगेडर रजिंदर सिंग और लेट संक्रमितों की कुल संख्या 20,925 हो गई है जानकारी के अनुसार पिछले साल महमारी फैलने के बाद से लदाक में कोवेड-19 से 208 लोगों की मौत हुई थी इन मेंसे लेके 150 और कारगिल के 58 रोग्यों की मौत हुई 25 दिन बाद शारुक खान के बेटे आरिन खान को मिली जमानत अभिनेता शारुक खान के बेटे आरिन खान को आज 25 दिन के बाद जमानत मिल गई है जमो कश्मीर में फसलों को हुआ नुकसान प्राकितिक आपता गोशित प्रवावित किसानों को जल्द मिलेगी राहत राशी जमो कुश्वीर के उपराजवाल मुनोज सिना ने परदेश में बे मोसम बारिस से किसानों को और सेव उत्पादों को हुए नुकसान को प्राकितिक आपदा गोशित की है और जल्दी सभी पादर किसानों को रहत राश्वी वित्रित की जाने का आश्वासर भी दिया गया है